ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9। स्वागत है आपका Money Central में। मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर anshuman tiwari जी आ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। अंशुमान जी से चर्चा शुरू की जाए उससे पहले देखिए आप ये ऑन द शो आज कौन सी खबरें हमारे शो का हिस्सा हैं। क्या NPS में मिलेगी पेंशन की गारंटी? शुरुआत करेंगे NPS की खबर के साथ। प्याज कारोबारियों की हड़ताल का क्या होगा असर? प्याज कारोबारियों ने कह दिया है कि वो अनिश्चित हड़ताल पर हैं। क्यों हैं ये बताएंगे, इसका असर क्या होगा ये समझेंगे। सेबी क्यों नहीं लगा पा रहा फाइनेंशियल इन्फ्लुएंसर पर लगाम? अचानक WTO भारत पर इतना सख्त क्यों हो गया? दो बड़ी खबरें WTO से आई, दोनों आपको बताएंगे। फेड के फैसलों को कैसे समझें? फेड का फैसला सुन तो लिया, जरूरत है समझने की। आज दिन की सबसे बड़ी खबर में हम फेड के आए फैसलों का मतलब समझेंगे। और चीन ने लगाया अमेरिका पर चोरी का आरोप। किस चोरी का आरोप लगाया? बड़ी सनसनीखेज खबर है ये भी, इसको हम समझेंगे। टैक्स हेवन देशों से मिली जानकारी के आधार पर आयकर विभाग ने कई अमीरों को सम्मन भेजे हैं। ये सम्मन आयकर विभाग की जांच इकाई की तरफ से भेजे जा रहे हैं। आयकर विभाग को इन सभी लोगों पर टैक्स चोरी का शक है, जिसके बाद सम्मन भेजे जा रहे हैं। जिन लोगों को सम्मन मिले हैं उनकी जानकारी आयकर विभाग को सिंगापुर, स्विट्जरलैंड, कैमन आइलैंड और ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड से मिली है। सर, क्या सूचनाएं मिली और ये किस तरीके के सम्मन हैं, किस तरीके के मामले हैं?
ये पहला बड़ा मामला है जिसमें टैक्स हेवन से सीधी जानकारियां इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास आई। जिन देशों के नाम लिए शुभम ने, Singapore, Cayman Island, Virgin Island, ये सारे घोषित रूप से टैक्स हेवन देश हैं जहां पर बहुत सारे अमीर या सुपर रिच अपना अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं, अपनी पूंजी को लगाते हैं और उनके ऑफशोर अकाउंट्स वहाँ मौजूद हैं। हाल में जो दुनिया के, के विभिन्न देशों के बीच में सूचनाओं का आदान प्रदान हुआ, उसके आधार पर भारतीय इनकम टैक्स विभाग ने भारत के, के हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स, जिनको एच एन आईज कहा जाता है, उन्हें नोटिस भेजने शुरू किए हैं। इसमें दो महत्वपूर्ण चीज़ें पूछी गई हैं। एक तो उनके इनकम के डिटेल पूछे गए हैं, दूसरा उनका रेजिडेंशियल प्रूफ मांगा गया है कि उनके रेजिडेंसेस कैसे हैं, क्योंकि वो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स हैं, पूरी दुनिया में ट्रैवल करते हैं, तो उनके उनके कारोबार किस तरीके के हैं। इसके अलावा उनके पासपोर्ट और इमिग्रेशन डिटेल्स भी मांगे गए हैं ताकि मैनेज पता चलाया जा सके कि क्या भारत से इस पैसे को टैक्स हेवन देशों में लगाया गया है। उन्हें अपना रेजिडेंशियल स्टेटस बताना होगा, उन्हें अपने फाइनेंशियल डिटेल्स बताने होंगे। हर वित्तीय वर्ष में उनको अपना रेजिडेंशियल स्टेटस बताना होगा कि किस साल, किस फाइनेंशियल ईयर में उनका रेजिडेंशियल स्टेटस क्या होगा। यह पहली अपने तरीके की पहली महत्वपूर्ण कार्रवाई है सुपर रिचेज और हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स के, के, आ, के अगेंस्ट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की। हम आपको पहले से बता चुके हैं कि भारत से अमीरों का पलायन बढ़ा है पिछले दो तीन साल में। भारत में बहुत सारे लोगों ने अपनी पूंजी भारत से निकाल निकाल कर दुनिया के अन्य देशों में पहुंचाई है, फैमिली ऑफिस भी बनाए हैं।
नेशनल पेंशन सिस्टम यानी NPS के तहत गारंटीड पेंशन पर सुझाव के लिए सरकार ने केंद्रीय वित्त सचिव की अध्यक्षता में जिस कमेटी का गठन किया था, उस कमेटी ने गारंटीड पेंशन पर अपना सुझाव सौंप सकती है। जल्दी वो कंपनी, कमेटी अपना सुझाव सौंपेगी। मौजूदा खर्च के दायरे में गारंटीड पेंशन की व्यवस्था पर सुझाव दिया जा सकता है। हाल में कई राज्यों ने अपने स्तर पर पुरानी पेंशन को लागू किया है, जिसके बाद केंद्र सरकार पर गारंटीड पेंशन व्यवस्था शुरू करने का दबाव बढ़ गया है। सर, किस तरीके के बदलावों की तैयारी चल रही है?
पहली चीज तो ये कि गारंटीड पेंशन की तरफ NPS में बात आगे बढ़ने लगी है। ओपीएस या पुरानी पेंशन स्कीम को लेकर जिस तरीके की राज राजनीतिक बंटवारा हमने भारत में देखा और उसके बाद विपक्ष की, की सरकारों ने पुरानी पेंशन योजना को लागू किया छत्तीसगढ़, राजस्थान और कई राज्यों में, उसके बाद केंद्र सरकार पर अंततः इस बात का दबाव बनता स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि नई पेंशन योजना में गारंटीड पेंशन लाई जाएगी। पुरानी पेंशन योजना आपको पता है कि गारंटीड पेंशन होती थी और रिटायरमेंट के बाद एक निर्धारित राशि की पेंशन पूरे जीवन भर मिलती थी कर्मचारी को। क्या लगभग वैसी व्यवस्था होगी? ऐसा नहीं, कई सारे मॉडल पर विचार किया गया। एक आंध्र प्रदेश का मॉडल है जिसमें पार्शियल गारंटीड पेंशन है और आंशिक रूप से वो बाजार से ओरिएंटेड है। जो समिति बनाई गई थी उस समिति ने बताया है कि पेंशन फंड के NPS के मौजूदा ढांचे में तीन, तीस से चालीस परसेंट का कॉर्पस रिस्ट्रक्चरिंग करनी होगी, जिसके आधार पर आप तीस परसेंट तक की या चालीस परसेंट तक की, की गारंटीड पेंशन कर्मचारी को दे सकते हैं। यानी रिटायरमेंट के समय उसे एक निर्धारित राशि गारंटी के रूप पर लगातार मिलती रहेगी और एक हिस्सा उसका मार्केट में निवेश के आधार पर, पर चलेगा और उसका रिटर्न वहां से मिलेगा। अब ये फार्मूला कैसे बिल्ड किया जाएगा ये भारत के पेंशन रेगुलेटर को और, और सरकार को मिलकर तय करना है। लेकिन ये चीज इस पूरी जो समिति की रिपोर्ट के बारे में जो सूचना हमारे पास आ रही उससे ऐसा लग रहा है कि चुनावों से पहले सरकार NPS के ढांचे में ये बड़ा स्ट्रक्चरल बदलाव, ढांचागत बदलाव ला सकती है। इससे पहले तक अभी तक NPS पूरी तरह बाजार ओरिएंटेड स्कीम है, जितना पैसा पेंशन फंड से जाता है बाजार पर जो रिटर्न होता है उस आधार पर वो पैसे को बांटा जाता है। तो नई पेंशन योजना में गारंटीड पेंशन की उम्मीद अब बनने लगी है, कम से कम सरकार के पास इस तरीके की रिपोर्ट्स पहुंच रही हैं।
प्याज पर 40 फीसद एक्सपोर्ट ड्यूटी को इकतीस दिसंबर तक लागू किए जाने के फैसले के विरोध में नासिक के प्याज कारोबारी हड़ताल पर चले गए हैं। बुधवार को नासिक के प्याज कारोबारियों ने सभी कृषि उपज मंडी में प्याज की नीलामी रोक दी। व्यापारियों का कहना है कि वे अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। देश भर में प्याज का सबसे ज़्यादा उत्पादन महाराष्ट्र में होता है और महाराष्ट्र पैदा जितना प्याज करता है उसमें नासिक का योगदान अहम है। सर, हड़ताल का असर क्या होगा?
केंद्र सरकार ने प्याज के एक्सपोर्ट पर 40 परसेंट की आ, की आ, ड्यूटी लगाई थी आ, जब प्याज की कीमतें बढ़ने की संभावना थी और प्याज की कीमतें बढ़ी थी उसे रोकने के लिए। प्याज महंगाई की दृष्टि से काफ़ी सेंसिटिव है और भारत में प्याज को लेकर राजनीतिक रूप से भी काफ़ी आग्रह रहते हैं और इस वजह से सरकार ने प्याज के निर्यात को सीमित करने के लिए ड्यूटी लगा दी थी। इसके खिलाफ आपको याद है महाराष्ट्र के व्यापारियों ने, प्याज व्यापारियों ने लगातार सरकारों के खिलाफ आंदोलन कर रखा है। अब एक बार फिर ये परिस्थिति आई है जबकि नासिक के, के प्याज व्यापारी स्ट्राइक पर हैं और ऑक्शंस रुक गए हैं। सबसे बड़ा असर इसका ये होगा कि फिलहाल अभी मानसून की परिस्थिति ठीक नहीं है, हालांकि सब्जियों की कीमतों में थोड़ी कमी आई है, हमें दिखाई दी है पिछले महीने महीने की महंगाई की तुलना में, लेकिन अगर ये हड़ताल लंबी खिंचती है, सरकारों के दखल से काम नहीं होता, तो प्याज की कीमतें वापस बढ़ना शुरू हो सकती हैं, जिनमें थोड़ी सी हमें नरमी दिखाई दी है।
अक्टूबर से शुरू हो रहे नए चीनी वर्ष 23-24 के दौरान दुनिया भर में चीनी की मांग के मुकाबले उत्पादन कम रहने की आशंका है और उत्पादन पिछले साल के मुकाबले भी घट सकता है। इंटरनेशनल शुगर ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक 23-24 के दौरान दुनिया भर में चीनी उत्पादन एक दशमलव दो तीन फीसद घटकर सत्रह दशमलव चार आठ करोड़ टन रह सकता है, जबकि खपत सत्रह दशमलव छः नौ करोड़ टन की अनुमानित है। बाईस तेईस के दौरान दुनिया में, पूरी दुनिया में सत्रह दशमलव सात शून्य टन का चीनी का उत्पादन हुआ। इस बीच संगठन जो भारत में है, इस्मा का मानना है कि देश में चीनी की ज़रूरत से ज़्यादा सप्लाई होगी। इस्मा के मुताबिक 2023-24 के दौरान देश में 317 लाख टन चीनी का उत्पादन अनुमानित है। करीब 55 लाख टन चीनी का पुराना स्टॉक पड़ा, यानी कुल सप्लाई तीन सौ बहत्तर टन की होगी, जबकि घरेलू मांग 280 लाख टन की है। लेकिन सर, ये ग्लोबल प्रोडक्शन जो डाउन होने की खबर है, ये भारत के लिहाज से कैसी है?
भारत के लिहाज से और पूरी दुनिया के शुगर उद्योग में एक बड़ा बदलाव हो रहा है। जैसे जैसे कच्चे तेल की कीमतें पचानवे डॉलर सौ डॉलर के आसपास आ रही, ब्राज़ील जैसे देश जो इथेनॉल का बड़े पैमाने पर उत्पादन करते हैं और उसको आ, आ, पेट्रोल में और डीजल में मिलाकर अपने यहाँ पेट्रोल कच्चे तेल की मांग को सीमित करते हैं, उनके लिए दुविधा है। तो जो संकेत अंतर्राष्ट्रीय बाजार से मिल रहे हैं कि ब्राज़ील का के निर्यात में और उत्पादन में कमी आ सकती है, क्योंकि एक बड़ा हिस्सा एथेनॉल का आ, पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ने की स्थिति में आ, फ्यूल की तरफ जा सकता है, फ्यूल की तरफ डाइवर्ट हो सकता है। भारत ने भी अपने अपने एथेनॉल के उत्पादन को रोका है और चीनी के उत्पादन को बढ़ाने की कोशिश की है। ऐसी स्थिति में अब भारत में जब चीनी की कीमतें बढ़ोतरी पर हैं, निर्यात तो होने की संभावना ना के बराबर है। यदि ये आवश्यकता पड़ी और भारत को चीनी आयात करनी पड़ी तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चीनी की कीमतें बढ़ेंगी। दूसरी बात यह कि जब दो जो आंकड़ा आ रहा है उस हिसाब से जो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में करीब दो मिलियन टन के आसपास का शुगर का डेफिसिट रहेगा, तो आप मान के चल सकते हैं कि भारतीय बाजार में भी भारत कीमतों पर इसका असर दिखाई देगा, कीमतें भारतीय बाजार में चीनी की ऊंची ही रहेंगी।
कैपिटल मार्केट रेगुलेटर सेबी की तरफ से फाइनेंशियल इन्फ्लुएंसर पर सख्ती काम नहीं आ रही शायद। कैपिटल बाजार में अगर आप देखें, शेयर बाजार में देखें तो फ्रॉड रुकने की संभावना नहीं है। इससे Social Media पर शेयरों के बारे में भ्रामक जानकारी देने वाले फाइनेंशियल इन्फ्लुएंसर अपनी कमाई के लिए रेगुलेटेड संस्था पर निर्भर नहीं है। ऐसे पर उन पर ऐसे में उन पर पूरी तरीके से लगाम लगाना भी संभव नहीं है। सर, क्या यही वजह है कि सेबी की सख्ती पूरी तरीके से काम नहीं आ रही?
हाँ, Finfluencers को लेकर सेबी गहरी दुविधा में है, क्योंकि जिस तरीके के बिजनेस मॉडल Finfluencers के आसपास चल रहे हैं उन्हें उन पर सेबी का सीधा नियंत्रण नहीं है। और इसमें जो सबसे बड़ी दुविधा ये आ रही है कि बहुत सारी वेल्थ टेक कंपनियां, बहुत सारी आ, ऐसी कंपनियां हैं जो फंड मैनेजमेंट की सर्विसेज उपलब्ध कराती हैं, उनके साथ फिन इन्फ्लुएंसर जोड़कर उनके उत्पादों का प्रचार कर रहे हैं और उसी बीच में ऐसी सूचनाएं भी दी जा रही हैं जो निवेशकों के लिए उचित नहीं है और कई जगह निवेशकों के फैसले प्रभावित करने की कोशिश की जा रही। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह कि Social Media का, का संसार इतना बड़ा और इतना बहुआयामी है कि सेबी को एज ए रेगुलेटर इसे संभालना मुश्किल हो रहा है। अगर आप Social Media पर रेगुलर हैं हैं तो आपको देखते होंगे कि Instagram पर, यूट्यूब पर अभी भी उस तरीके के वीडियोस लगातार आते हैं जो आपको कुछ शेयर खरीद लेने के, करोड़पति बन जाने के, के बगैर किसी तर्क के शेयर उठाकर बता देने की के, की सिफारिशें करते हैं। इन्हें कैसे रोका जाए, इसके लिए सेबी की ज़रूरत है कि वो इन प्लेटफॉर्म्स के ओनर्स से बात करना शुरू करे और जब तक इसमें Social Media कंपनियां सेबी को मदद नहीं करेंगी, Finfluencers वाली ये समस्या का समाधान नहीं होगा। सेबी ने कानूनी उपाय भी किए, चर्चा पत्र भी घोषित किए, लेकिन अभी कोई बड़ी सख्ती होती नहीं दिख रही है। इसलिए ये, आ, ये, आ, ये Finfluencers का प्रभाव बना रहेगा। फैसले लेने में आप सतर्कता बरतें, तर्कसंगत फैसले लें, किसी के दबाव में या किसी के सिखाने पर नहीं।
प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद यानी पीएमईएसी लेवलिंग से जुड़े अधिकतर अपराधों के लिए जेल की सजा के प्रावधान को खत्म करने की बात कह रही है। पीएमईएसी का के वर्किंग पेपर में कहा गया है कि लेवलिंग से जुड़े अधिकतर अपराधों में सजा का प्रावधान सिर्फ जुर्माने तक होना चाहिए। सर, ऐसी सलाह क्यों दे रही है परिषद?
भारत में जो पैकेजिंग रूल्स हैं उनमें बहुत सारे ऐसे प्रावधान हैं जिसमें कारोबार करने वालों को पर आपराधिक मामले बनाए जाते हैं, जिसमें कि गलत पैकेजिंग रूल्स हैं, सही सूचनाएं नहीं देना है और सही ढंग से ब्रांडिंग नहीं करना है। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए तमाम कानूनों के बदलाव की कोशिश कर रही है और उस सिफारिश में ये कहा गया है कि लेबलिंग से जुड़े हुए प्रावधान या पैकेजिंग से जुड़े हुए प्रावधानों में बदलाव करके उनमें जेल की, के, की जो सज़ा है उसे रोका जाना चाहिए। हालांकि समिति का यह कहना है कि आ, पूरी तरह से क्रिमिनलाइजेशन बंद करने की बात नहीं की जा रही है, किसी ऐसा नहीं है कि आप आ, सारे कानूनों से आपराधिक मामलों को हटा दिया जाए, लेकिन छोटे-छोटे अपराधों के लिए, छोटे-छोटी उल्लंघनों के लिए जेल भेजने की व्यवस्था बंद की जानी चाहिए। सरकार आ, इस सिफारिश पर आ, को सुनकर इस पर निर्णय लेगी। महत्वपूर्ण है कि दो, आ, एक तो 2011 के जो पैकेजिंग रूल्स हैं और एक लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट है 2009 का, ये दो ऐसे कानून हैं जिनके तहत पैकेजिंग और नापजोख, जिसमें कि आप बांट माप कानून जिसको हम कहते हैं, इन दोनों कानूनों में कुछ ऐसे प्रावधान हैं जिनका व्यापारियों से, जिनसे व्यापारियों का उत्पीड़न होता है और इंस्पेक्टर राज दिखाई देता है।
WTO से जुड़ी दो खबरें आई। अलग अलग देशों के बीच व्यापार से जुड़े विवादों का निपटारा करने वाली संस्था WTO ने भारत के साथ यूनी, यूरोपियन यूनियन और ताइपे के बीच चल रहे टेक प्रोडक्ट के विवाद को तीन महीने के भीतर निपटाने के लिए कहा है। तीनों पक्षों को 18 दिसंबर तक WTO के बाहर विवाद का हल करने के लिए बोला गया है। मोबाइल फोन कुछ और कुछ अन्य टेक प्रोडक्ट पर भारत की तरफ से लगाए गए इंपोर्ट टैरिफ की वजह से विवाद शुरू हुआ था। दूसरी खबर यह कि भारत की तरफ से गेहूं और चावल के निर्यात पर लगाई गई पाबंदियों को निश्चित समय पर WTO के सामने नोटिफाई नहीं करने के लिए भारत को WTO के सदस्य ने, जो और सदस्य हैं, उन्होंने निंदा की है भारत की, उसका सामना भारत को करना पड़ा है। पाबंदियों को नोटिफाई नहीं किए जाने की वजह से भारत की तरफ से WTO के सामने अगली बैठक में रखा जा सकता है। सर, अचानक WTO की तरफ से इतनी सख्ती भारत पर क्यों?
WTO में भारत के खिलाफ पेशबंदी बढ़ रही है। हम एक तरफ ये देख रहे थे कि भारत और अमेरिका के विवाद WTO में, में हल हो रहे हैं, लेकिन भारत जिस तरह से इंपोर्ट पर, आयात पर प्रतिबंध या परोक्ष रूप से प्रतिबंध लगाने की कोशिश कर रहा है, उसका रिटेलिएशन या उसकी प्रतिक्रिया दुनिया के देशों की तरफ से की जा रही है। 17 अप्रैल को इसी साल भारत को जापान, ईयू और चीन, चाइनीज ताइपेई ने WTO में भारत के फैसले को भारत के इस फैसले को, को चुनौती दी, जिसमें कुछ महत्वपूर्ण सूचना तकनीक उत्पाद थे जिनका WTO नियमों के तहत जीरो ड्यूटी पर इंपोर्ट होना था, उस पर सरकार ने इंपोर्ट ड्यूटी लगा दी थी। भारत ने इसके बाद पीएलआई के जरिए और बाकी चीज़ों के जरिए बाजार को संरक्षण देने के लिए और भी ड्यूटीज़ लगाई हैं। अब ये मामला इतना ज़्यादा बढ़ा है कि WTO की में जो ट्रिब्यूनल है उसने कहा है कि या तो भारत इन देशों के साथ अपने अपने, अपने मामले सुधार कर इन्हें हल करे, नहीं तो WTO को इस मामले में फैसला देना पड़ेगा। दूसरा महत्वपूर्ण हिस्सा जुड़ा है अनाज अनाज से लेकर भारत ने अचानक अनाज के निर्यात पर पाबंदी लगाई है और इसे लेकर दुनिया के तमाम देश WTO पहुंच गए हैं और उनका कहना है कि भारत दुनिया के अनाज बाजार का एक बड़ा सप्लायर है और उसने समय से नहीं बताया, इसलिए दुनिया के देशों को को इस इस चुनौती का सामना करना पड़ा है। आपको ध्यान रहे कि पिछले तीन चार महीनों में, पाँच महीनों में भारत की तरफ से तमाम ऐसे फैसले किए गए हैं जिनके WTO कंप्लायंट होने के, WTO नियमों के तहत ना होने के सवाल अब और ज़्यादा उठ रहे हैं। इस बीच भारत ने हार्डवेयर इंपोर्ट पर भी, कंप्यूटर हार्डवेयर के इंपोर्ट पर भी लाइसेंस परमिट लगाने की घोषणा की थी, जिसे वापस ले लिया गया। अगले साल से टेलीकॉम इक्विपमेंट पर भी 10 परसेंट की ड्यूटी लगाने का प्रस्ताव विचाराधीन है, जो सामने है, और ये सारे प्रस्ताव मिलकर WTO में भारत के लिए आने वाले समय में चुनौती बनेंगे।
भारत और कनाडा के बीच राजनयिक संबंध बिगड़ने के बाद दोनों देशों के बीच तनाव लगातार बढ़ रहा है। गुरुवार को भारत के ने ऑपरेशनल वजहों का हवाला देते हुए कनाडा में वीजा सेवाएं बंद कर दी। इसके बाद कुछ चर्चाएं ऐसी आई कि ये सेवाएं खोल दी गई, लेकिन अभी कुछ पुख्ता जानकारी इस बारे में नहीं आई है। इससे पहले भारत ने कनाडा में रह रहे अपने नागरिकों को सावधानी बरतने के लिए एडवाइजरी जारी की। बनते बिगड़ते सर इन हालातों का रिश्तों पर क्या असर पड़ेगा, व्यापार पर क्या असर पड़ेगा?
ट्रैवल बंद करने से बाजार और वित्तीय गतिविधियों में सबसे ज़्यादा पैनिक होता है। भारत सरकार की तरफ से पहले चेतावनी जारी की गई, फिर वीजा गतिविधियां रोक दी गई। अभी तक स्थिति स्पष्ट नहीं है। जो कनाडा की तरफ से अभी इस मामले में कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई, पर यह स्पष्ट है कि पिछले 24 घंटे में भारत और कनाडा के बीच रिश्ते काफ़ी ख़राब हुए हैं और एस्केलेशन के लेवल काफ़ी हाई हैं और तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। भारत के लिए चुनौती है कि भारतीय शेयर बाजार में कोटक महिंद्रा बैंक, पेटीएम, जोमेटो, इस तरीके की जो कंपनियां हैं, डिलीवरी, इनमें कनाडा के पेंशन फंड्स का बड़ा निवेश है। भारत की सात आठ कंपनियों में कनाडा के पेंशन फंड्स ने पैसा लगा रखा है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि एक हज़ार के करीब कंपनियां ऐसी हैं जो कनाडा की भारत में काम कर रही हैं। तीसरी महत्वपूर्ण बात है कि भारत का एक बहुत बड़ा एजुकेशनल ट्रांसफ़र कनाडा को जाता है, भारत के छात्र कनाडा में पढ़ते हैं। इन तीनों परिस्थितियों में भारतीय अर्थव्यवस्था पर कनाडा के से खराब होते रिश्तों का बहुआयामी असर पड़ेगा। खासतौर से जब भी ट्रैवल रोका जाता है तो अर्थव्यवस्था पर गह पर गहरा असर होता है। अभी तक स्थिति स्पष्ट नहीं है, दोनों देशों के रिश्ते सुधारने की कोशिश चल रही है। एक और महत्वपूर्ण बिंदु इसके बाद अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया ने इस पूरे मामले में दखल दिया है और जैसा हमको कल संभावना बनती दिखाई दे रही थी, कल Money Central ने हमने चर्चा में भी कहा था कि अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया भी कनाडा के स, के आ, की में इस घटनाक्रम को जिसमें कनाडा ने आरोप लगाया है कि वहाँ पर एक नागरिक की हत्या हुई है, उस मामले में उन्होंने भारत से जांच में सहयोग करने के लिए कहा है।
आगे बढ़ते हैं दिन की सबसे बड़ी खबर की तरफ।
अमेरिकी सेंट्रल बैंक फेडरल रिजर्व ने अनुमान के मुताबिक ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया। ब्याज दरों को पाँच दशमलव दो पाँच फीसद से पाँच दशमलव पाँच फीसद के बीच स्थिर रखा है। हालांकि बैंक की तरफ से संकेत दिया गया है कि इस साल के अंत तक उसकी तरफ से ब्याज दरों में एक और बढ़ोतरी की जा सकती है। मार्च 2022 से लेकर अब तक अमेरिकी केंद्रीय बैंक ब्याज दरों में 525 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी कर चुका है, जो इस दौरान भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से हुई बढ़ोतरी के मुकाबले लगभग दोगुनी है। मई 2022 से अब तक आरबीआई की तरफ से पॉलिसी दरों में 250 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी की जा चुकी है। बाजार दरअसल कान लगाए ये सुनने की कोशिश कर रहा था कि ब्याज दरें घूमनी कब शुरू होंगी, लौटनी कब शुरू होंगी, यू टर्न कब लेगा, लेकिन बोल फेडरल रिजर्व के चीफ ने कुछ और ही दिया। सर, आउटलुक का को कैसे समझा जाए, इसका क्या अनुमान लगाया जाए?
ये फेडरल रिजर्व की काफ़ी महत्वपूर्ण बैठक थी और इस बैठक में सबको ये पता था कि ब्याज दरों में बढ़ोतरी नहीं होगी, फेडरल रिजर्व फिलहाल एक पॉज रखेगा, लेकिन सबसे ज़्यादा निगाहें इस बात पर थी कि फेडरल रिजर्व आगे की ट्रेजेक्टरी क्या बताता, आगे की दिशा क्या बताता। और इस पर पूरी दुनिया में टोक्यो के, चाइना के, के ऑस्ट्रेलिया के, भारतीय बाजारों को की निगाह थी कि फेडरल रिजर्व आगे किस दिशा में जाने की बात करता है, और वही आउटलुक सबसे महत्वपूर्ण है जिसके बाद पूरी दुनिया में काफ़ी कुछ अगले तीन चार महीनों में, पाँच महीनों में बदलेगा, हर अलग अलग बाजार में उसे हम समझने की कोशिश करते हैं। फेडरल रिजर्व ने यह कहा कि वो एक बढ़ोतरी और कर सकता है, यानी एक बढ़ोतरी की संभावना और ज़्यादा दिखाई दे रही है फिलहाल महंगाई की स्थिति में। पर उससे ज़्यादा बड़ी बात फेडरल रिजर्व ने कहा कि इस साल के एंड अंत तक अमेरिका में ब्याज दरें पाँच दशमलव छः फीसदी के आसपास रहेंगी। यही प्रोजेक्शन अगले साल जून तक का है था रहेगा। इसके बाद 2024 के अंत तक ब्याज दरों में थोड़ी कमी आएगी, मामूली चार दशमलव छः फीसदी की कमी आएगी। 2025 के अंत में जाकर ये के मध्य तक जाकर ब्याज दरों में तीन दशमलव एक परसेंट के आसपास की, की कमी दिखाई देगी। यानी यहां से लेकर अभी से लेकर अगले दो साल तीन साल तक फेडरल रिजर्व ब्याज दरों में कोई बड़ी कटौती नहीं करने जा रहा और तेज गिरावट, तेज यू टर्न नहीं करने जा रहा, यानी हार्ड लैंडिंग ही है, सॉफ्ट लैंडिंग नहीं होने वाली है। इस न इस एक प्रोजेक्शन ने बाजारों को और भविष्य के निवेशकों को कई सारे संकेत दिए। पहला संकेत ये दिया कि पूरी दुनिया के बैंकों को इस बात के लिए तैयार रहना पड़ेगा कि अमेरिका में ब्याज दरें लंबे समय तक ऊंची रहेंगी। इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हैं कि अमेरिका को, अमेरिका के फेडरल रिजर्व को लग रहा है कि महंगाई की लड़ाई अभी और लंबी चलेगी, ये दंगल लंबा है। आ, कच्चे तेल की कीमतें बढ़कर पचानवे डॉलर पर पहुंच गई हैं, अमेरिका के बाजार में डब्ल्यू टी I नब्बे डॉलर के आसपास पहुँच चुका है। और भी कई सारे पहलू हैं जो महंगाई में महंगाई को वापस बढ़ा रहे हैं। सत्तर के दशक में हमने महंगाई के एक दूसरे दौर की वापसी देखी थी, लगभग वैसी स्थिति यहाँ दिखाई दे रही है। ये प्रोजेक्शन पूरी दुनिया में पूंजी के प्रवाह, बैंकों के बीच में लेन देन, डॉलर के मुकाबले बाकी मुद्राओं के की की परिस्थिति इस पर असर करेगा। और इसलिए हमने देखा डॉलर इंडेक्स में बढ़ोतरी देखी, कुछ कमोडिटीज़ में गिरावट देखी, डॉलर की मजबूती का असर दुनिया की सारी मुद्राओं पर पड़ेगा। तो अगर आप सामान्य रूप से फेडरल रिजर्व के फैसले को समझना चाहते हैं तो आप ध्यान रखें कि भारत में भी ब्याज दरें कम होने की जल्दी कोई गुंजाइश नहीं दिखाई देगी।
नहीं दिख रही। सर, भारत के संदर्भ में इस फैसले के और क्या मायने निकाले जाएं?
भारत के संदर्भ में दो महत्वपूर्ण चीजें हैं। एक तो भारतीय करेंसी अमेरिका में ब्याज दरों के फैसले से सीधे प्रभावित होती है। डॉलर इंडेक्स जितना मजबूत होता है रुपया उतना गिरता है। और इस समय जब अमेरिका के फेडरल रिजर्व ने स्पष्ट रूप से ब्याज दरें बढ़ते रहने की या बढ़ या ऊंची बनी रहने की संभावना 2025 तक जारी कर दी है, तो आप मानकर चलिए कि भारतीय रुपए में कमजोरी भी तब तक जारी रहेगी, यानी डॉलर इंडेक्स ऊंचा है और रुपया कमजोर रहेगा। अब रिजर्व बैंक की दुविधा यहाँ से शुरू होती है। उसे बाजार में रुपए की कीमत को एक निर्धारित स्तर पर रोकने के लिए दखल देना पड़ेगा। विदेशी मुद्रा भंडार ठीक ठाक है, पर तिरासी से के पार रुपया अभी भी खड़ा हुआ है और आ, ये बड़ी चुनौती है। आयात महंगा होने की की स्थिति में भी जब निर्यात नहीं बढ़ रहे हैं और भारत को हर चीज़ का आयात करना पड़ रहा है, उसमें मैं खाने पीने की चीज़ों से लेकर एनर्जी तक का आयात है। तो ये इसका मतलब ये है कि आप कम, अगर रुपए से आपका कारोबार जुड़ा है, आप आप रुपए की विनिमय दर से कहीं प्रभावित होते हैं, तो तैयारी कर लीजिए, रुपया कमज़ोर रहेगा और इसकी कमजोरी क्रमशः संतुलित की जाएगी, लेकिन रुपए में कमजोरी रहेगी। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह कि इसका असर भारतीय शेयर बाजार में विदेशी निवेशकों के रुख पर और उनके उनके नज़रिए पर पड़ेगा, क्योंकि उनके लिए फंड्स की कॉस्ट लंबी लंबे समय तक बढ़ती रहेगी, अगले तीन साल तक, दो साल तक बढ़ती रहेगी। और इसलिए हमने देखा कि भारतीय शेयर बाजार में विदेशी निवेशकों ने हाल फिलहाल में बिकवाली भी की, तो इसका असर भी भारत के विदेशी मुद्रा भंडार पर दिखाई देगा। और तीसरा, भारत के घरेलू बाजार के लिए जब अमेरिका में, यूरोप में और दुनिया के सारे देशों में ब्याज दरें ऊंची हैं, भारतीय रिजर्व बैंक को भी शायद महंगाई की मौजूदा परिस्थिति में ब्याज दरें ऊंची रखनी पड़ेंगी। लेकिन अगर आप बचत करता है तो आपके लिए अच्छी खबर है, आपकी एफडी अभी कम से कम एक डेढ़ साल तक सात परसेंट, साढ़े सात परसेंट, आठ परसेंट का रिटर्न देती रहेगी। पर कर्ज लेने वाले लोगों को ये ध्यान रखना होगा कि उनके लिए होम लोन की, कार लोन की दरों में अभी जल्दी किसी राहत मिलने की उम्मीद नहीं है।
नहीं है। जब ये फैसला सुनाया जा रहा था, ऐलान हो रहा था फेडरल रिजर्व की पॉलिसी का, उससे पहले अमेरिकी शेयर बाजार तेजी के साथ कारोबार कर रहे थे, लेकिन इसके बाद बाजार में मुनाफा वसूली देखने को मिली, गिरावट देखने को मिली। सर, अन्य बाजारों में अगर देखें तो कैसी उठापटक दिखी?
अब चूंकि डॉलर की मजबूती थी तो हमने गोल्ड की कीमत पर थोड़ा दबाव देखा। इसके अलावा हमने कच्चे तेल की कीमत जो कल पचानवे छियानवे डॉलर थी उसको घटकर हमने चौरानवे से नीचे आते हुए देखा, लेकिन हालांकि कच्चा तेल नब्बे नब्बे डॉलर से ऊपर टिका हुआ है। अब कमोडिटी बाजार में में, में की जो धुरी है वो दोबारा पुनर् पुनर्स्थापित होगी और नए सिरे से ये से बाजार को देखा जाएगा। इसमें सबसे महत्वपूर्ण क्रूड है, क्योंकि क्रूड के सप्लायर्स को सऊदी अरब और रूस को इस बात की उम्मीद थी कि जीरोम पावल फेडरल रिजर्व ब्याज दरों में कोई तत्काल कोई कमी नहीं करने जा रहा और ना बहुत तेज़ी से ब्याज दरों में कमी की घोषणा करने जा रहा है। तो उन्होंने इन दोनों प्रमुख देशों ने बाजार में तेल की सप्लाई को कंट्रोल में रखा था। अब अगर कच्चे तेल की कीमतें डॉलर की मजबूती के कारण नीचे जाती हैं तो हमें देखना होगा कि सऊदी और कितनी सख्ती के साथ प्रोडक्शन कट को लागू करते हैं, क्योंकि सऊदी अरब पचानवे डॉलर के आसपास कच्चे तेल की कीमत को रखने की कोशिश करेंगे। बाकी कमोडिटीज़ की कीमतों में थोड़ी हमें नरमी दिखाई दी है, लेकिन अब तस्वीर तो स्पष्ट हो गई है अगले दो साल के लिए। तो दो साल तक आप अपनी कमर इस बात के लिए कस लीजिए कि तेल भी महंगा होगा, महंगाई भी होगी और ब्याज दरें भी ऊंची रहेंगी।
ऊंची रहेंगे।
मोटे तौर पर ये तीनों चीज़ें इस तरीके की संभावना बनती दिखाई दे रही, बावजूद इसके कि दुनिया की दोनों बड़ी अर्थव्यवस्थाएं, चीन और चीन की अर्थव्यवस्था में काफ़ी तेज गिरावट है, हालांकि रिकवरी के कुछ संकेत दिखाई दे रहे हैं। अमेरिका की अर्थव्यवस्था में जो कल प्रोजेक्शन किया अमेरिका के फेडरल रिजर्व ने, उसके हिसाब से उन्होंने माना कि थोड़ा सा आ, सा सी रिकवरी आएगी, बेरोजगारी की दर में थोड़ी कमी होगी, लेकिन कोई बहुत बड़ी तेज ग्रोथ रेट अमेरिका की अर्थव्यवस्था में फिलहाल वापस आती नहीं दिखाई देगी।
सर, आज भारतीय बैंकिंग के नज़रिए से देखें तो एक खबर लिक्विडिटी की क्राइसिस की भी थी कि डेढ़ लाख करोड़ से ज़्यादा की लिक्विडिटी बैंकिंग में कम है, तो आपको लगता है इसका संबंध भी फेड की इस खबर के साथ है?
परोक्ष रूप से है, क्योंकि अब अब हमें देखना होगा कि भारतीय रिजर्व बैंक ऐसी परिस्थिति में क्या फैसला लेता है। महंगाई सात फीसदी के आसपास है और सारे महंगाई के, खाद्य महंगाई के सारे सारे जो अलग अलग हिस्से हैं उनमें सब में, चाहे वो अनाज हो या दाल हो या दूध हो या स्पाइसेस हो, सब में महंगाई बढ़ती दिखाई दे रही है। आपको याद होगा कि रिजर्व बैंक ने हाल में ही जब ये दो हज़ार रुपये के, के नोट नोट को लेकर फैसला किया था, उसके बाद बैंकों को की लिक्विडिटी को और ज़्यादा कंट्रोल किया था और उन्हें एक short term liquidity control measure के तहत लाया गया था। वो मेजर भी था जिसके कारण बाजार में लिक्विडिटी की कमी होती दिखाई दी है। अब रिजर्व बैंक के लिए बाजार का का मैनेजमेंट थोड़ा ज़्यादा डिफिकल्ट हो रहा है। उसकी वजह ये कि एक तो अर्थव्यवस्था में ग्रोथ की संभावनाएं कम हो रही हैं, सारे आंकड़े छः फीसदी, छः दशमलव तीन फीसदी के आसपास हैं। ब्याज दरें अगर लंबे समय तक ऊंची रहती हैं तो डिफॉल्ट के खतरे बढ़ेंगे, कर्ज चुकाने वालों के, के पर और ज़्यादा बोझ बढ़ेगा। दूसरी तरफ महंगाई की जो परिस्थिति बनती दिख रही है अगले छः महीने के दौरान, उस दौरान रिजर्व बैंक कोई भी उस मोर्चे पर कोई बड़ा बड़ा रिस्क नहीं ले सकता है। और ऐसी आ, ऐसी सूरत में अब हम जहां जहां पर खड़े हुए हैं वहां रिजर्व बैंक की ये पूरी कोशिश होगी कि वो किसी तरह से रुपए और ब्याज दरों के बीच एक सही संतुलन स्थापित करे।
चीन ने अमेरिका पर आरोप लगाया कि अमेरिका उसकी टेलीकॉम कंपनी हुआवे पर साइबर अटैक के जरिए उसके संवेदनशील डेटा को 2009 से चुराने का प्रयास कर रहा है। चीन के गृह मंत्रालय ने आरोप लगाया है। सर, क्या है ये पूरा मामला?
चीन और हुआवे को लेकर चीन और अमेरिका के बीच रिश्ते काफ़ी ख़राब हैं। हमने आपको बताया था कि अमेरिका ने हुआवे की जो नई जनरेशन की चिप आई थी उसको लेकर आश्चर्य जताया था और अपने यहाँ जांच शुरू की थी। उसके जवाब में चीन ने कहा है कि हुआवे टेक्नोलॉजी के जो सर्वर्स हैं 2019 से अमेरिका उन सर्वर्स में घुसपैठ कर रहा है और ज़रूरी डेटा चुरा रहा है। बात वहीं घूम कर आती है। अमेरिका की सबसे बड़ी चिंता यह है कि सारी तकनीक पर प्रतिबंधों के बाद भी हुआवे ने एक नए जनरेशन का चिप कैसे डेवलप कर लिया है। अब ये सीधा पहला खुला आरोप है जो चीन ने अमेरिका पर लगाया है साइबर अटैक का और हैकिंग करने का। आमतौर पर ऐसे आरोप अमेरिका पर नहीं लगाए जाते हैं। चीन के पर साइबर हैकिंग, साइबर हैकिंग और, और डेटा सिस्टम में घुसपैठ के आरोप लगाए जाते हैं। अब इन आरोपों पर अमेरिका के की प्रतिक्रिया का इंतज़ार रहेगा, लेकिन ये मामला चीन और अमेरिका के बीच जो तकनीकी युद्ध का मामला है ये थोड़ा ज़्यादा आगे बढ़ता दिख रहा है।
आगे बढ़ते हैं Money Central झटपट की तरफ। एयरलाइन कंपनी अकासा के मुख्य कार्यकारी अधिकारी ने कहा है कि कंपनी वित्तीय सेहत बिल्कुल ठीक है, कंपनी अपना कारोबार बंद नहीं करेगी। मंगलवार को इस तरह की खबरें आई थी कि पायलट की कमी की वजह से कंपनी के ऑपरेशन बंद होने की नौबत आ सकती है, लेकिन कंपनी की तरफ से इसको खारिज किया गया। इस बीच कंपनी को अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के संचालन की अनुमति मिल गई है। रेलवे बोर्ड ने ट्रेन एक्सीडेंट में मौत या घायल होने पर मिलने वाले मुआवजे की राशि को 10 गुना तक बढ़ा दिया है। मुआवजे की राशि को आखिरी बार 2012 और 2013 में बढ़ाया गया था। रेलवे बोर्ड ने सर्कुलर के मुताबिक ट्रेन दुर्घटना से मृतकों के परिवार वालों को अब 5 लाख रुपए मिलेंगे, गंभीर रूप से घायलों को 2.5 लाख और साधारण चोट लगने वाले व्यक्ति को पचास हज़ार रुपये की राशि मिलेगी। सर, कोई टिप्पणी आपकी?
चलते चलते तीसरी खबर और कि व्हाट्सएप अपने इन चैट सिस्टम से आपको पेमेंट करने की सुविधा दे रहा है और इसमें किसी भी दूसरी कंपनी बैंक के क्रेडिट कार्ड या यूपीआई के जरिए पेमेंट किया जा सकेगा। भारत में व्हाट्सएप के करीब 500 मिलियन यूजर्स हैं और अब व्हाट्सएप एक तरह से पेमेंट ऐप की सेवाओं की तरफ भी बढ़ चुका है और अब ये सुविधा भी भारत में व्हाट्सएप के सब्सक्राइबर्स को मिलेगी।
तो ये था हमारा आज का Money Central. कल फिर आएंगे नया संस्करण लेके, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।